नमश्कार दोस्तों बोल्ट स्काय में आपका स्वागत करती हूँ आज इस वीडियो में हम बात करेंगे उस आसन के बारे में जिसे करने से आपके हाथ पैर और गर्दन की अकडन दूर हो जाएगी आफिस वाले लोगों को दिन भर बैट कर काम करना होता है ऐसे में उनके हाथ पाओ अकर चाते हैं इसके लिए पदमा चकरासन काफी अच्छा है इसे करने के लिए पदमासन में बैठें रीड की हड़ी सीधी रहें दोनों हाथ दोनों और पसा रहें हाथ के अंगूठे उपर की ओ रहें सांस छोड़ते हुए दाई और घूमते हुए पीछे देखें सांस लेते हुए यथा स्थिती में आएं इसी प्रकार बाई और भी करें चार से छे बार इसे दोहराएं रीड की हड़ी पर ध्यान लगाएं पदमासन के सभी लावों के साथ साथ इस आसन से गरदन तथा रीड की हड़ी का दर्द दूर होता है रीड लचीली बनती है अधिक लिखने वालों कम्प्यूटर पर काम तथा टाइप करने वालों आदी के लिए ये आसन बड़ा उप्योगी है ये आसन आपकी रीड की हड़ी को स्वस्थ रखते हुए इसको मजबूत बनाने में सहायक है ये रीड के निचले अंतिम छोर तथा अंस मेखला के छेतर में अतरिक्त रग्त प्रवाह कर वहां की तंत्रिकाओं को बल देता है ये पाचन क्रिया को बहतर करते हुए कब्ज क को दूर करने में सहायक है इस आसन के अभ्याष से एकागरता को बढ़ाने में मदद मिलती है इसकी नियमित अभ्यास से स्मृती बढ़ने में मदद मिलती है इस योग अभ्यास से सास के फूलने को कम किया जा सकता है ये पैरों में अधिक पसीना आने दुर्गनद आने या थंड़ा गरम लगने की समस्या को दूर करने में भी लापकारी है इस आसन के करने से पैरों में खून का बहाव कम हो जाता है जिससे खून उदर के अंगो मासपेशियों एवं नसों को और मजबूर बनाने में मददगार होता है इस वीडियो में फिलहाल इतना ही हम जल्द लोटेंगे ऐसी ही जानकारियों के साथ तब तक के लिए जुड़े रहें बोल्ट सकाई से